हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप प्यारे बच्चों? आज हम आपकी क्लास 11th का हिंदी का homework करेंगे। अध्याय है भवानी प्रसाद मिश्र, टॉपिक है घर की याद भाग दो। पहला प्रश्न है, कवि के पिता किसका नाम लेकर रो पड़े होंगे? तो इसका उत्तर आएगा कवि आ, कवि के पिता, यहाँ पर हम लिख लेते हैं बच्चों, कवि के पिता, कवि के पिता अपने पुत्र भवानी प्रसाद का नाम लेकर रो पड़े होंगे। प्रश्न दूसरा है, कवि ने सोने पर सुहागा किसे बताया है? तो कवि ने अपने आप को सोने पर सुहागा कहा है या बताया है। प्रश्न तीसरा है, कवि की माँ ने उसके उनके पिता को किस प्रकार सांत्वना दी? कवि की माँ ने उसके पिता उनके पिता, यहाँ पर आएगा बच्चों उनके उनके पिता को व्यथित दुखी देखकर कहा कि बेटे के जेल जाने से आंसू नहीं बहाने चाहिए, वह तो तुम्हारी मनोभावना और देश प्रेम को देखकर तथा उसका पालन करना अपना कर्तव्य समझकर जेल में गया है, वह तो तुम्हारी ही राह पर, तो बच्चों यहाँ पर आएगा राह, तो इसे काट के आप राह लिख लेना, राह पर चल रहा है, यदि वह नहीं जाता तो मेरी कोख कलंकित होती, अतः उसके लिए इस तरह व्यथित नहीं होना चाहिए, तुम्हारे रोने से अन्य बेटे भी रोने लग जाएंगे, ऐसा ठीक नहीं रहा रहेगा। अगला प्रश्न है, कवि सजीले सावन से क्या प्रार्थना करता है? कवि सावन से संदेश रूप में अपने बारे में बताने के लिए अनुरोध करता है या प्रार्थना करता है कि वह घर जाकर उसके बारे में उसके पिताजी को इतना बता दे कि कवि जेल में रहकर हर तरह से खुश है, वह जेल में रहकर पढ़ लिख रहा है, खेल कूद रहा है और आपके नाम को ऊंचा कर रहा है। वह जेल में काम करके सभी का चहेता बन गया है। वह वहां रहकर गांधी जी के निर्देशों का पालन करता हुआ सूत खाता है, खूब खाता है, इसलिए उसका वजन सत्तर किलो हो गया, अतः उसके लिए शोक करने की आवश्यकता नहीं है। प्रश्न पांचवा है, कारागृह में कवि का वजन कितना और कैसे हुआ? कवि का वजन सत्तर किलो हो गया क्योंकि वह जेल में खूब खाते पीते हैं। तो इसी के साथ आपका आज का smile 3.0 का homework कंप्लीट होता है। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा और चैनल को भी फटाफट सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारा टेलीग्राम चैनल भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा, आपको काफी हेल्प मिलेगी उससे। Thank you.